दोस्तों, स्वागत आपका CP Smart Classes में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश के जीके के बारे में। इसका पहला वीडियो जो है हमने कल पोस्ट किया था, अपलोड कर दिया था वेबसाइट पे, इस पे अपने यूट्यूब चैनल पे। और आप लोगों की डिमांड थी सर इसका next part, part two, part two कब आएगा। मैंने बताया था आपको PART -2 बहुत जल्दी मैं लेके आऊँगा। देखिए आज मैं PART -2 लेके आ गया हूँ। इसको तीन चार पार्ट में पूरा उत्तर प्रदेश कवर कर लूँगा। ये एक नज़र में क्वेश्चन है और इसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जाम में आने वाले हैं आपके। करीब 20 टू 25% क्वेश्चन उत्तर प्रदेश के जीके से ही आएंगे। इसलिए आपको अगर gram vikas adhikari बनना है, gram panchayat adhikari आपको बनना है, समाज कल्याण पर्यवेक्षक आपको बनना है, तो उत्तर प्रदेश का जीके आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पूरे वीडियो को देखिएगा आप इसको, और इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा तथा वीडियो को लाइक कीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो दोस्तों इसको चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि इसके बाद की जो श्रृंखला है उत्तर प्रदेश जीके की वो हम लाएंगे तो आपको नोटिफिकेशन उसका मिल जाएगा। क्योंकि आप सब्सक्राइब करेंगे उसके बाद बगल में बेल आइकन होगा, उसको आप दबा, दबा दीजिएगा तो आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ओके दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो। ये PART -2 है। PART -2 वहीं से शुरू कर रहा हूँ मैं जहाँ से मैंने पार्ट 1 ख़त्म किया था। जिन्होंने पार्ट 1 नहीं देखा है उसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वो पार्ट 1 भी देख सकते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 1 है, बांसखेड़ा अभिलेख निम्न में से किस शासक से संबंधित है? बांसखेड़ा अभिलेख जो है हर्षवर्धन से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 2, अयोध्या अभिलेख किसने प्रचलित करवाया था? अयोध्या अभिलेख रामदेव ने प्रचलित करवाया था। गुप्तकालीन दशावतार मंदिर प्राप्त हुआ है देवगढ़ में। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यूपी के बारे में जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। लोग पीडीएफ मांगते हैं, पीडीएफ में आपको ये सारी चीज़ें नहीं मिलेंगी जो मैं यहाँ बोल रहा हूँ। पीडीएफ मैं दे दूंगा आप लोगों को, जिसको चाहिए मिल जाएगी उसको पीडीएफ। लेकिन कौन सा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कौन कितनी बार आया है और इस क्वेश्चन से जुड़ी हुई कुछ और भी चीज़ें मैं बताता हूँ, वो आपको वीडियो के माध्यम से ही पता चल पाएगा जब आप वीडियो देखेंगे तभी। अयोध्या का प्राचीन नाम क्या है? अयोध्या का प्राचीन नाम था आयाजसा। आयाजसा अयोध्या का प्राचीन नाम था। हर्षवर्धन के समय कन्नौज कहलाता था। नगर महोदय श्री। क्वेश्चन ये आया हुआ है एग्जाम में। इसके बाद का क्वेश्चन देखिए, मध्य पाषाण काल के सर्वाधिक साक्ष्य मिले हैं सराय नाहर राय से। ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में आया हुआ है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसको, इसको नोट कर लीजिएगा। इसको ये क्वेश्चन आपको बिल्कुल नहीं भूलना चाहिए। अगर एग्जाम में आ जाए तो ये क्वेश्चन आपको छोड़ना नहीं है।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, सिराजे हिंद किस नगर को कहा जाता है? सिराजे हिंद जौनपुर को कहा जाता है। जौनपुर बहुत ही इंपॉर्टेंट शहर है उत्तर प्रदेश का, इसके बारे में कई क्वेश्चन बनते हैं। जौनपुर की स्थापना किसने की थी वो मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था। अब सिराजे हिंद जौनपुर को कहा जाता है, ये मैं इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ। ये दो क्वेश्चन तो यहीं बनते हुए दिख रहे हैं आपको। जलोढ़ मृदा में किस रसायन की प्रचुरता रहती है? पोटास और चूने की प्रचुरता रहती है। जलोढ़ मृदा में पोटास एवं चूना प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन में कहा गया है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत में कौन सा स्थान है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश में भारत का चतुर्थ स्थान है। क्वेश्चन नंबर टेन, उत्तर प्रदेश में परमाणु विद्युत केंद्र स्थापित है, कहाँ पर? नरौरा में है। ये भी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे एग्जाम्स में आया हुआ है। उत्तर प्रदेश की प्राचीनतम भूभाग का हिस्सा है, किस भूभाग का हिस्सा उत्तर प्रदेश? गोंडवाना लैंड का हिस्सा है। उत्तर प्रदेश जहाँ पर स्थित है उस, उस स्थान को पहले गोंडवाना लैंड बोला जाता था। तो उत्तर प्रदेश जो है गोंडवाना लैंड का हिस्सा है। इसमें और भी प्रदेश उत्तर प्रदेश जो लगे हुए प्रदेश हैं वो सब भी गोंडवाना लैंड के लैंड का हिस्सा है। उत्तर प्रदेश का पूरब से पश्चिम विस्तार कितना है? पूरब से पश्चिम विस्तार का मतलब आप समझ रहे हैं, ये हो गया नॉर्थ, ये हो गया ईस्ट, नॉर्थ साउथ, और ये हो गया ईस्ट, ये हो गया वेस्ट। तो यहाँ से लेके यहाँ तक के उत्तर प्रदेश का मैप लेंगे तो इस बीच की डिस्टेंस कितने किलोमीटर है? वो है 650 किलोमीटर पूरब से लेके पश्चिम तक। पूर्वी जिला कौन सा है? गोरखपुर साइड के जो है जिले हैं वो पूर्वी जिले हैं। सबसे लास्ट जिला ले लीजिए आप बिहार का, और पश्चिमी जिले कौन से हैं? ये मेरठ, मुजफ्फरनगर, ये सब सहारनपुर सब पश्चिमी एरिया है। सबसे लास्ट वाला जिला ले लीजिए, दोनों के बीच की दूरी कितनी है? 650 किलोमीटर आपको ये दूरी पड़ेगी। तो इसकी जो डिस्टेंस है वो 650 किलोमीटर है। ये इसका आंसर सही है। और क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे आते हैं। वर्षा ऋतु में उत्तर प्रदेश में कितने प्रतिशत वर्षा होती है? उत्तर प्रदेश में 75 टू 80 परसेंट वर्षा होती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उत्तर प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक वर्षा होती है? गोरखपुर में सर्वाधिक वर्षा होती है। गोरखपुर तराई क्षेत्र क्षेत्र का जिला है, वहाँ बारिश ज़्यादा होती है। और गोरखपुर बहुत ही इंपॉर्टेंट है इस एग्जाम के लिए, क्योंकि उत्तर प्रदेश के स्टेट लेवल की जो भी एग्जाम होंगे उसमें आप गोरखपुर को याद रखिएगा। हर एक उसके एक दो क्वेश्चन तो आने ही आने एग्जाम में, क्योंकि अपने सीएम जो है गोरखपुर के हैं। शीत ऋतु में उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र का तापमान सबसे कम रहता है? शीत ऋतु में किस क्षेत्र का तापमान सबसे कम रहता है? पश्चिमी गंगा के मैदानी भाग में तापमान कम रहता है। उत्तर प्रदेश सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र कौन सा है? तराई क्षेत्र। मैंने बोला ना तराई क्षेत्र में ज़्यादा वर्षा होती है। तराई क्षेत्र में जिला है गोरखपुर। जब जिले की बात करेंगे तो गोरखपुर, तराई क्षेत्र की बात करेंगे तो तराई क्षेत्र में जो तराई क्षेत्र में जो जिले हैं वो आ जाएंगे, जिसे कि तर, इस तराई क्षेत्र में कौन कौन से जिले आते हैं मैं आपको बता दूं। गोरखपुर, और ये कुशीनगर, महाराजगंज, ये सारे ज़िले तराई क्षेत्र में आते हैं। सिद्धार्थनगर भी उसी में आता है। उत्तर प्रदेश का सबसे कम वर्षा वाला क्षेत्र कौन सा है? पश्चिमी गंगा मैदान सबसे कम वर्षा वाला क्षेत्र है। किस परियोजना का नाम बदलकर रानी लक्ष्मीबाई परियोजना कर दिया गया है? राजघाट बांध परियोजना का नाम बदलकर रानी लक्ष्मीबाई परियोजना कर दिया है। उत्तर प्रदेश में बहने वाली पवित्र नदी गंगा की नदियों के मिलने से बनी है। गंगा नदी किस नदियों के मिलने से बनी है? ये क्वेश्चन है। अलकनंदा और भागीरथी। अलकनंदा और भागीरथी दो नदियों के मिलने से गंगा नदी बनती है, जो पवित्र नदी है उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश की नदी बीहड़ों का निर्माण करती है। बीहड़ों का उत्तर प्रदेश की कौन सी नदी बीहड़ों का निर्माण, निर्भर नहीं है, ये निर्माण है, ये बीहड़ों का निर्माण करती है। यमुना नदी बीहड़ों का निर्माण करती है। उत्तर प्रदेश का परीक्षा बांध किस नदी पर अवस्थित है? बेतवा नदी पर परीक्षा परीक्षा बांध अवस्थित है। ये और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। उत्तर प्रदेश का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? अक्सर पूछा जाता है माता टीला, भूलिएगा नहीं इसको। उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक लंबी नहर कौन सी है? शारदा नहर है, ये भी क्वेश्चन आता है। उत्तर प्रदेश की कुल सिंचित भूमि भूमि का लगभग कितना प्रतिशत नहरों द्वारा सिंचित होता है? बीस दशमलव पाँच परसेंट। गंगा नदी के निम्नलिखित में से किस भाग को राष्ट्रीय राजमार्ग, राष्ट्रीय मार्ग घोषित किया गया है? इलाहाबाद से हल्दिया तक का जो मार्ग होता है उस मार्ग को राष्ट्रीय मार्ग घोषित किया गया है। इलाहाबाद से हल्दिया जल मार्ग जो है उसको राष्ट्रीय मार्ग घोषित किया गया है। किस मृदा को स्थानीय भाषा में केरल या कपास मृदा कहा जाता है? लाल मृदा को केरल या कपास मृदा कहा जाता है। उत्तर प्रदेश के सर्वाधिक क्षेत्रफल पर किस प्रकार की मिट्टी का विस्तार है? जलोढ़ मिट्टी का विस्तार सबसे ज़्यादा है यहाँ पर। उत्तर प्रदेश में कमर तथा भार निम्नलिखित में से किस प्रकार की मिट्टियों के स्थायी नाम है? काली मिट्टी के स्थायी नाम है ये। कमर और भार काली मिट्टी के स्थायी नाम है। और ये काली मिट्टी को और किस नाम से पुकारा जाता है, किस नाम से काली मिट्टी को जाना जाता है? ये अभी जो यूपी पुलिस का पुलिस का एग्जाम हुआ था, यूपीपी जो एग्जाम हुआ था, जो लगभग कैंसिल होने के कगार पे है, लेकिन अभी कोई इन्फॉर्मेशन इसकी ऑफिशियली नहीं मिली है, उसमें ये एग्जाम, उस एग्जाम में ये क्वेश्चन आया था। इसलिए उत्तर प्रदेश का ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कभी भी किसी भी स्टेट लेवल के एग्जाम में आ सकता है। क्वेश्चन नंबर 29 पे आते हैं दोस्तों। जिला पंचायतों एवं नगर निगमों के नियंत्रण में रहने वाले वन कहलाते हैं, सामुदायिक वन कहलाते हैं वो।
जो जिला पंचायत और नगर निगम, इन दोनों का जो कब्जा होता है जिन वनों में, मतलब जो वन जो होते हैं इन जो दोनों के अधिकार क्षेत्र में आते हैं, जिला पंचायत के और नगर निगम के अधिकार क्षेत्र में आते हैं, उनको सामुदायिक वन कहते हैं। उत्तर प्रदेश में लागू स्मृति वन योजना का संबंध किससे है? अपने प्रियजनों की स्मृति में वृक्षारोपण से संबंधित है ये। उत्तर प्रदेश के कुल क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत भाग पर वन क्षेत्र पाया जाता है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Six point eight eight percent क्षेत्र में वन क्षेत्र पाया जाता है। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक पक्षी विहार की स्थापना, सर्वप्रथम पक्षी विहार की स्थापना की गई थी। नवाबगंज पक्षी विहार जो है उत्तर प्रदेश में सर्वप्रथम पक्षी विहार बना था। पूरा वनस्पति बीरबल साहनी संस्थान उत्तर प्रदेश में किस नगर में है? लखनऊ में है ये। पूरा वनस्पति बीरबल साहनी संस्थान लखनऊ में है। उत्तर प्रदेश में लुप्त प्राय वन्य जीव परियोजना किस वन में चलाई जा रही है? कुकरैल में चलाई जा रही है। कुकरैल एक वन है लखनऊ में, वहाँ पर यह परियोजना चलाई जा रही है। तो बीरबल साहनी संस्थान भी लखनऊ में है और ये कुकरैल भी लखनऊ में है। जो लोग लखनऊ के हैं वो लोग जानते होंगे इसको अच्छी तरह से। राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार कुल भौगोलिक क्षेत्र में कितने प्रतिशत भूभाग पर वन होने चाहिए? तैंतीस दशमलव तीन परसेंट भाग पर वन होना चाहिए। मतलब जितना भी भूभाग हमारे पास है उसमें वन तिहाई हिस्से पर अगर वन हो तो ठीक है, क्योंकि राष्ट्रीय वन नीति यही कहती है कि एक तिहाई भाग पे वन होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर वन जंतु रक्षक प्रशिक्षण केंद्र स्थापित है? इटावा में स्थापित है यह केंद्र। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, उत्तर प्रदेश में उन्नीस सौ सतासी में किस प्लान के तहत कछुआ पुनर्वास योजना प्रारंभ की गई? गंगा एक्शन प्लान के तहत कछुआ पुनर्वास योजना प्रारंभ की गई। बखिरा पक्षी विहार कहाँ स्थित है? बखिरा पक्षी विहार बहुत ही इम्पोर्टेंट है और ये स्थित है संत कबीर नगर जिले में। संत कबीर नगर जिला यानी कि संत कबीर नगर जिला जिसमें जिसका मुख्यालय खलीलाबाद में है और मगहर एक यहाँ का प्रमुख कस्बा है। कल प्रधानमंत्री मोदी जी मगहर जा रहे हैं और वहाँ पर एक संत कबीर अकादमी की स्थापना करेंगे। संत कबीर अकादमी याद रखिएगा, ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। इक्कीस करोड़ की लागत वाली संत कबीर अकादमी की स्थापना, संत कबीर अकादमी का शिलालेख करेंगे। शिलालेख अभी किया जाएगा, उसके बाद अकादमी का निर्माण किया जाएगा और ये कल घोषणा की जाएगी। उत्तर प्रदेश में कुल कितने पक्षी अभयारण्य हैं? तेरह पक्षी अभयारण्य हैं उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में वर्तमान में कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं? एक राष्ट्रीय उद्यान है केवल उत्तर प्रदेश में।
तो दोस्तों ये हो गए आज के 40 प्रश्न। चालीस चालीस प्रश्नों की हम एक सीरीज ये शुरू कर रहे हैं। PART -2 आज हमने ख़त्म कर दिया, इसके आगे के पार्ट इसमें लेके आएंगे। दो तीन पार्ट में इसको पूरा उत्तर प्रदेश खत्म कर देंगे। आपको उत्तर प्रदेश के जीके के लिए कहीं जाने की जरूरत नहीं है, आप CP Smart Classes channel से बने रहें और आपको सारे जीके उत्तर प्रदेश की यहीं से मिलेगी। तो दोस्तों जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि जीके के लिए सब कुछ हम यहीं पर ला रहे हैं। और हमारी एक ऑनलाइन क्लास चलती है जो व्हाट्सएप पे चलती है, तो वहाँ भी मैं इन सब चीज़ों को पढ़ा रहा हूँ। वहाँ के जो वन मंथ का लगभग अभी दस जून से क्लास शुरू हुई है, तो अभी लगभग बीस दिन होने जा रहे हैं। तो जो वहाँ पर जो कंपाइल करके पूरा जो है उसका एक वीडियो भी मैं आप लोगों के लिए लेकर आऊँगा, क्लास में जो मैंने पढ़ाया है। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए बस इतना ही। अगले वीडियो के साथ बहुत ही जल्दी आपके सामने मैं फिर उपस्थित होऊंगा। तब तक दोस्तों इजाज़त दीजिए, धन्यवाद।